आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं लुकअप रेफरेंसेस का रेफरेंसेस फॉर्मूला। जी हाँ, लुकअप रेफरेंसेस का हम रेफरेंसेस फॉर्मूले के बारे में आज आपके साथ डिस्कशन करेंगे। तो हालांकि एक छोटी सी कैटेगरी है फॉर्मूले की, लेकिन इसमें कुछ फॉर्मूले हैं जो कि हमें काफी इंपॉर्टेंट है और हमारे हमारी यूज का है। जैसे कि एड्रेस की फॉर्मूला की हम बात करें तो एड्रेस फॉर्मूला में जैसे मान लीजिए कि मेरे पास रो नंबर है और कॉलम नंबर है। रो नंबर वन है और मान लीजिए कि रो नंबर फाइव कर दिया, कॉलम नंबर में सेवन कर दिया, इसका एड्रेस क्या होगा? क्योंकि ये तो R one C one style हो गया ना sir, row and column number में है। तो उस केस में आप इस्तेमाल कर सकते हैं एड्रेस का फॉर्मूला। इसमें आप रो नंबर को सेलेक्ट करें एंड आप कॉलम नंबर को सेलेक्ट करें, रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा जी फाइव। लेकिन जी फाइव आया आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में। आप चाहेंगे कि जी फाइव के ऊपर जो वैल्यू है उस वैल्यू को कहीं कॉल करना इसके थ्रू, तो आपका system इसको पिक नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि जी फाइव को समझ रहा है ए बी सी डी। तो हमारे पास एक इनडायरेक्ट का फॉर्मूला होता है जो कि इस जी फाइव को कन्वर्ट करता है रेफरेंस जी फाइव में। लेकिन इसका बेनिफिट क्या है? तो चलिए एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं, उसमें आप इसका बेनिफिट भी समझ लेंगे। तो मैं मान लीजिए कि मेरे पास एक data है इस तरह का, नेम, और यहाँ पे हमारे पास जैन फेब मार्च का मंथली हम देते हैं यहाँ पर data. तो ये data है हमारे पास। अब मुझे यहाँ पे किसी एक पर्सन का नाम मैं लिखूंगा और मैं लिखूंगा क्वार्टर।
हमने लिखा क्वार्टर वन और पर्सन का नाम दे दिया, मान लीजिए मैं देता हूँ देव, मुझे यहाँ पे क्वार्टर वन का टोटल चाहिए। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि data हमारे पास मंथली है, तो मुझे अगर देव दिया तो देव का क्वार्टर वन है तो जैन पे मार्च का टोटल दिखना चाहिए। अब इस चीज के लिए कोई फॉर्मूला अवेलेबल नहीं है, तो चलिए इसका हम अपना कोई तिग्रम निकालते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे मैच का फॉर्मूला लगाता हूँ, और मैच फॉर्मूला क्या करता है कि किसी सेल वैल्यू को रो एंड कॉलम, देखिए रो आपका जो वी लुकअप है, एच लुकअप है, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल दोनों में से कोई एक चलता है। वी लुकअप वर्टिकल चलता है और एच लुकअप हॉरिजॉन्टल चलता है, लेकिन मैच आपका हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल दोनों चलता है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। तो मैच क्या करेगा कि इसमें से जो नंबर है, इस ये जो data है आपका, इसमें से ढूंढेगा कि देव का पोजीशन क्या है, मतलब देव एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है, अगर एग्जिस्ट करता है तो उसका रो नंबर क्या है। ठीक है, इसने रो नंबर बताया कि देव का रो नंबर तीसरा है, तो आप लोगों से तो चौथा नंबर रो है, तीन को दिखा रहा है। तो रो का काम रो नंबर नहीं, रो इंडेक्स नंबर ढूंढना है। इसने यहाँ से क्या किया, यहाँ से ढूंढना स्टार्ट किया जीरो वन इस तरह से। तो आप इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है। रो इंडेक्स नंबर या कॉलम इंडेक्स नंबर देता है, आप चार देगा, तो फोर आ गया हमारे पास। अब यहाँ वन है तो मुझे यहाँ पे वन के जगह पे जैन चाहिए, टू के जगह पे आपका अप्रैल चाहिए, हर क्वार्टर का फर्स्ट मंथ नेम चाहिए। तो यहाँ पे आप if formula लगाओगे, if one equal to Jan, two equal if two equal to April, if three equal to आपका जुलाई। तो उससे अच्छा है कि यहाँ पे हमारे पास एक चूज का फॉर्मूला है। चूज का फॉर्मूला कब लगाते हैं, जब आपके पास इनपुट नंबर्स में फिक्स होता है, तो वन टू थ्री रहेगा, तो आप इनपुट को दे दे और फिर यहाँ पे आप रिजल्ट देना चाहे। ये आपका इफ से थोड़ा सा सही होगा। अप्रैल, जुलाई एंड अक्टूबर, ठीक है सर। तो जैन आ गया। अगर मैं यहाँ पे टू दूंगा तो अप्रैल आ जाएगा, और फिर मैं यहाँ पे मैच का फॉर्मूला लगाऊंगा और इस महीने को सर्च करूंगा यहाँ, and comma zero, और रिजल्ट हमारे आपके सामने रिजल्ट फाइव आपको दिख रहा है, दिख रहा है सर? अप्रैल का कॉलम नंबर फाइव है, मतलब कि मेरा जो देव का जो data स्टार्ट है क्वार्टर टू का, वो चौथे नंबर रो और पांचवें नंबर कॉलम से है, और जैसा कि हमने यहाँ पे किया था। तो यहाँ पे हम एड्रेस का फॉर्मूला लगाएंगे कि एड्रेस, और हमने बोला कि रो नंबर ए है और कॉलम नंबर ए है, रिजल्ट आ गया ई फोर। और फिर वापस एड्रेस दिया और एड्रेस में हमने बोला कि रो नंबर ए है और column number five plus two, क्योंकि तीन महीने का चाहिए होगा, तो सीक्वेंस आ गया जी फोर, ई फोर से जी फोर। देखिए जब हम कोई सम का फॉर्मूला देते हैं तो सम का फॉर्मूला में रेफरेंस कुछ इस तरह से होता है। तो इस तरह का रेफरेंस करने के लिए हम इसको आपस में कॉन्कैटिनेट करेंगे और इसको सेलेक्ट कर। अब हम इसको सम में डालेंगे। अब सम में डालेंगे तो रिजल्ट नहीं आएगा डायरेक्ट, क्यों? क्योंकि ये टेक्स्ट, इसको रेफरेंस में कन्वर्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है इनडायरेक्ट का फॉर्मूला। इनडायरेक्ट को अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि आगे आपका जो एरे फॉर्मूला होगा उसमें इनडायरेक्ट बहुत कमाल करने वाला है। तो मैं यहाँ पे क्वार्टर नंबर वन डालूं तो देखो एक सौ संतावन, क्वार्टर नंबर टू डालूं तो ये एक सौ पच्चीस, थ्री डालूं एक सौ इक्यावन, फोर डालूं तो पचासी। ऐसे नेम अगर चेंज करता हूँ, मैं रवि करता हूँ तो मुझे यहाँ रवि का data मिलेगा। तो ये कई सारे सेल से बना हुआ है, तो सबको कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट करके एक सेल में कर देंगे तो ये आपका data with in one cell हो जाएगा। या करके बता दूं सर? चलिए मैं करके बता ही देता हूँ। सबसे पहले मैं इसको लेता हूँ चूज को, और इस चूज को कॉपी किया और यहाँ जहाँ मैच है सी फोर वहां पेस्ट कर देता हूँ, और फिर यहाँ एड्रेस का फॉर्मूला है हमारा, सबसे पहले ये मैच है, इस मैच को कॉपी करता हूँ और इस एड्रेस में रो नंबर का जगह पे पेस्ट करता हूँ, और फिर वापस इस मैच को कॉपी करता हूँ और यहाँ रो नंबर के जगह पे पेस्ट कर देता हूँ।
और यहाँ एड्रेस है हमारा, तो इसमें भी आपका दोनों लिंक है, तो इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ एड्रेस हमारा बी फिफ्टीन के जगह पेस्ट कर देता हूँ और वापस इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे डी फोर्टीन के जगह पेस्ट कर देता हूँ। और फिर ये जो आपका ज्वाइंट हुआ है ना सर, उसके पे उस जगह पे आप इस फॉर्मूले को पेस्ट कर दें। तो शुरुआती की क्लास में मैंने आपको फॉर्मूला मर्जिंग मेथड समझाया था, इसलिए समझाया था ताकि आज जो मैं कर रहा हूँ उस मुझे करने की जरूरत न पड़े, आप खुद कर लें। लेकिन मैं आज कर दे रहा हूँ, आगे से आप लोग खुद कीजिएगा, ठीक है। और मैं इस सब को डिलीट कर दूंगा तो कोई फर्क सॉरी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है सर, हो गया। तो जो फॉर्मूला नहीं था हमने एक फॉर्मूला बना दिया। तो मेथड समझ में आया उदय जी, शरद जी और बाकी लोग जो है,
Yes sir, yes sir.
कोई डाउट तो नहीं है इसमें?
No sir, no sir.
चलिए अब चलिए कुछ और छोटे मोटे फॉर्मूले उसके बारे में हम देखते हैं। जैसे कि हमारे पास फॉर्मूला है रो का, row formula and column formula, दो फॉर्मूला है। तो रो फॉर्मूला में क्या होता है कि अगर रो आप लगाते हैं, जिस सेल में आप लगाएं और आपने कोई एड्रेस वेड्रेस नहीं सेलेक्ट किया, तो जिस सेल में आप लगाएंगे आपको उसी सेल का रो नंबर दिख जाएगा। आ, अगर आपने रो नंबर लगाया और उस, उसमें आपने किसी सेल का रेफरेंस दे दिया तो उस सेल का रेफरेंस दिख जाएगा आपको। इसका यूज जो है एरे में होता है और सीरियल नंबर के लिए होता है। जैसे मान लीजिए आपने सीरियल नंबर दिया और सीरियल नंबर में आ, मान लीजिए कि कुछ नंबर्स आपने डिलीट कर दिया, मैंने यहाँ से मान लीजिए कुछ नंबर्स को डिलीट कर दिया, तो सीरियल नंबर अनसिक्वेंस हो गया आपका। तो आप चाहते हैं कि नहीं अनसिक्वेंस ना हो, तो मैं यहाँ पे रो नो का फॉर्मूला देते हैं और रो फॉर्मूला में इसका यूज करते हैं।
अब मैं इसको डिलीट करूंगा तो हमारा अनसीक्वेंस नंबर नहीं होगा। लेकिन मान लीजिए कि मैं रो अगर यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, मैं सीरियल नंबर मेरा यहाँ से स्टार्ट होता है, अगर मैंने यहाँ पे रो दिया ब्रैकेट ओपन क्लोज, तो क्या हो जाएगा, ये आपका इलेवन आएगा, यहाँ तो वन आना चाहिए ना। <clears throat> तो यहाँ पे आप माइनस वन माइनस टेन कर टेन कर दीजिए, वन से होगा। तो इसका रो फॉर्मूले का यूज एरे में होता है, सीरियल नंबर बनाने के लिए होता है, या फिर किसी फॉर्मूले में sequentially one two three four five देना है, वहां पे हम इस रो का इस्तेमाल करते हैं, राइट सर। या फिर मान लीजिए कि आ, यहाँ पे एक मैं एक data ले लेता हूँ। अब मुझे इस data में हर तीसरा नंबर को फिल्टर करना है, हर तीसरे नंबर को फिल्टर करना है, तो कैसे करें? तो मैं क्या करूंगा, मैं रो का फॉर्मूला लगाऊंगा और रो फॉर्मूले में मैं लगा के माइनस वन करता हूं और यहाँ पे सीरियल नंबर जनरेट कर लेता हूं। और हमारे पास एक मोड का फॉर्मूला होता है। मोड का फॉर्मूला क्या करता है, शेषफल निकालता है। तो मैंने बोला कि रो से आया हुआ सीरियल नंबर को थ्री से डिवाइड करो और जो शेषफल बच रहा है वो शेषफल यहाँ पे दो। तो जहां पे पूरी तरह से कट जाएगा, मतलब माना कि नाइन है तो डिवाइड हो गया, सिक्स है डिवाइड हो गया, अगर शेषफल नहीं होगा वहां जीरो आएगा, मतलब हर तीसरा वैल्यू आपका जीरो होगा। अब फिल्टर लगा के मैं जीरो निकाल सकता हूँ। तो इन सब कामों के लिए हम रो का इस्तेमाल करते हैं। तो रो हमारा क्या होता है, वर्टिकल होता है। अगर हॉरिजॉन्टल है तो हम वहां पे कॉलम का इस्तेमाल करते हैं। कॉलन सेम काम करता है, कॉलम जिस कॉलम में लगाओगे उस कॉलम का रेफरेंस आएगा। अगर आप इसको इसमें किसी सेल किसी सेल का एड्रेस दे दिया तो उस सेल का कॉलम नंबर आपको देगा। इसका यूज अगली क्लास में आपको मैं वी लुकअप में करके दिखाऊंगा। फिर यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे दो फॉर्मूला और है, एक है आपका रोज का। रोज फॉर्मूले क्या करते हैं कि अगर आपने जितना रोज सेलेक्ट किया है वो बताता है कि आपने रो कितना सेलेक्ट किया है। और कॉलम फॉर्मूला भी बताता है कि कॉलम से आपका वो बताता है कि आपने कितना कॉलम्स को सेलेक्ट किया है। ये तो एक ही आएगा क्योंकि एक ही कॉलम है ना सर। तो इसका यूज भी हम लोग एरे में करते हैं, आगे चल के एरे में भी इसका इस्तेमाल आएगा। उसके अलावा यहाँ पे हाइपरलिंक का फॉर्मूला है, जैसे कि आपने लिखा W W dot Google dot com, एंटर मारा, हाइपरलिंक लग गया, क्लिक करके हाइपरलिंक लगा लोगे। लेकिन मान लीजिए कि आपने दो तीन चीजों को ज्वाइन करके एक एड्रेस बनाया हुआ है, अब मुझे इसको हाइपरलिंक लगाना है। तो हाइपरलिंक लगाने के लिए आपको इंसर्ट में जाना होता है और इंसर्ट में जाने के बाद यहाँ पे लिंक करके हाइपरलिंक आप लगा सकते हैं। तो अगर एक दो है तो आप कर लें, इसे से मान लीजिए आपका हजारों हजार data है, उस पर लिंक लगाना चाहे तो थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा ना सर, एक एक लगाना। तो यहाँ पे हम हाइपरलिंक फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं। हाइपरलिंक फॉर्मूला, लिंक लोकेशन कुछ लिखना चाहते हो तो लिखिए, अदरवाइज वही छोड़ दीजिए, लिंक लग जाएगा। और इसका यूज हम लोग इवेंट मार्को के लिए करते हैं। जैसे कि आपका data है, आप आप चाहते हैं कर्सर जाते ही हमारा चार्ट चेंज हो जाए, ऐसे वीबीए Programming के जरिए करते हैं, तो वहां पे भी इसी चीज का इस्तेमाल हम करते हैं। ठीक है सर,
हाँ सर।
तो इसका यूज हम करते हैं हाइपरलिंक। अब लास्ट जो इसका फॉर्मूला है वो ट्रांसपोज का है, उसको देख लीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे मंथ दिया और यहाँ पे मैं सेल्स देता हूँ, सॉरी सेल्स। अतुल अब इस तरह का नंबर है, तो हम लोग इसको ट्रांसपोज करना चाहते हैं, तो जनरली हम लोग कॉपी करते हैं और क्या करते हैं, पेस्ट स्पेशल, और यहाँ पे हम ट्रांसपोज कर देते हैं। बट ये लिंक नहीं होता है सर, कि आप यहाँ ऊपर चेंज करें तो नीचे चेंज हो जाए, तो उसके लिए ट्रांसपोज का फॉर्मूला लगाते हैं। अब याद रखिएगा ट्रांसपोज का फॉर्मूला क्या है, एरो फॉर्मूला है। तो सिलेक्शन बना ले और फिर इसको इस्तेमाल यूज करें, और यहाँ पे नॉर्मल एंटर नहीं, कंट्रोल शिफ्ट एंटर मारे तो आपका लिंक होगा। अब मैं यहाँ पे सेवेंटी कर दूं तो सेवेंटी हो जाएगा। ठीक है उदय जी,
हाँ सर।
तो ये हमारा ट्रांसपोज का फॉर्मूला था। तो फॉर्मूला बार में रेफरेंसेस फॉर्मूले के अंदर में ये फॉर्मूले थे। अब जैसे एक फॉर्मूला टेक्स्ट है, वो क्या करता है कि आपने फॉर्मूला क्या लगाया हुआ है वो बताता है, ये फॉर्मूला टेक्स्ट।
ठीक है। गेट पिवट data मैं आपको कल समझाऊंगा। हाइपरलिंक हो गया, लुकअप वगैरह तो हम कल बात करेंगे। मैच भी पढ़ा ही दिया मैंने आपको। इसके जो बाकी फॉर्मूले हैं वो आपको हम कल डिस्कस करेंगे। ये रेफरेंसेस कैटेगरी खत्म हो गया और हम कल बात करेंगे लुकअप कैटेगरी का। तो मैंने जो ये एग्जाम्पल समझाया है, प्लीज इस एग्जाम्पल पे प्रैक्टिस कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की चीजें office में हमें बहुत जरूरत पड़ती है। ये क्या होता है कि फॉर्मूला नहीं है तो कई सारे फॉर्मूले को तोड़ मरोड़ कर अपने लिए फॉर्मूला बनाना एक कंसेप्ट है, ना कि एग्जाम्पल है, ध्यान रखिएगा। ठीक है,
ओके सर.
तो कल डिस्कस करते हैं इस पे।
हाँ sir.
Okay, bye, good night.
Good night sir.